ओम गौरी शंकराय नमः। राधे राधे एवरीवन। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि हरतालिका तीज के दिन माता पार्वती से सुहाग कैसे लिया जाता है, क्या इसकी विधि रहती है, क्या इसके संपूर्ण नियम रहते हैं। तो देखिए, भादो मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को हरतालिका तीज का पर्व मनाया जाता है। इस दिन सुहागिन महिलाएं अपने सुहाग की लंबी आयु के लिए, घर में सुख समृद्धि के लिए इस व्रत पूजन को करती हैं। तो देखिए, अगर कुंवारी कन्याएं कर रही हैं तो वो किसी सुहागन महिला के साथ मिलकर के इस पूजन को कर सकती हैं, लेकिन उन्हें सुहाग नहीं लेना होता है, वो सिंपल पूजन करती हैं। माता पार्वती भोले शंकर का इस दिन सिंपली पूजन करती हैं। केवल सुहागिन स्त्रियां ही माता को सुहाग अर्पित करती हैं और सुहाग उनसे लेती हैं। तो देखिए, आप प्रदोष काल में, तीज वाले दिन प्रदोष काल में बड़ा जब आप पूजन करते हैं तो उसमें आप अपना सिंदूरदान पूजा में जरूर रखें, जिसे हम सिंदौरा भी कहते हैं ना, जो शादी के समय एक आता है, इसमें सूखा सिंदूर रखा जाता है। हमें गीले वाला या स्टिक वाला सिंदूर नहीं लेना है, ये वाला जो सिंदूर होता है वो ही लेना है। अब वो आपकी मान्यता के अनुसार है, आपके यहाँ पे यदि ऑरेंज सिंदूर चलता है तो वो रखें, नहीं तो रेड वाला जो भी सिंदूर आपके यहाँ पर लगाया जाता है वो रखें। तो उसे ऐसे देखिए, जब शाम के समय आप पूजन करते हैं तब आप माँ को ऐसे पाँच बार या सात बार ऐसे सिंदूर अर्पित करें, सिंदूर लगाएं माँ को। तो माँ को ऐसे सुहाग अर्पित किया जाता है। तो पाँच बार या सात बार ऐसे आप, अगर पार्थिव मूर्तियाँ हैं तो वहाँ पर आप सिंदूर लगाएं, माँ का श्रृंगार करें। अगर तस्वीर से पूजन कर रहे हैं तो वहाँ पे भी लगा लें। अब उंगली में जो सिंदूर बच जाता है ना, तो ऐसे इधर उधर ना डालें, उसे आप अपने चूड़े पर, माथे पर ज़रूर लगा लें। उसके बाद में अगले दिन सुबह पारण से पहले माँ से सुहाग लिया जाता है, यानी कि तीज के अगले दिन सुबह सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके स्नान करके शुद्ध होकर के सूक्ष्म पूजन करने के बाद में माँ से ऐसे सुहाग लिया जाता है। जो भी आपने सुहाग की सामग्री माँ को चढ़ाई है उसमें से आप एक एक दो दो चूड़ियाँ पहन लें, बिंदी लगा लें, थोड़ी सी नेक जार के लिए मेहंदी लगा लें। और उसके बाद में आप ऐसे देखिए, अपनी जो चुनरी है उसका ऐसे हम नोक पकड़ते हैं फिंगर के ऊपर, और ऐसे हम माँ से, अगर हमने पांच बारी सिंदूर चढ़ाया माँ को तो हम पांच बारी ही सुहाग लेते हैं, सात बारी अर्पित किया तो सात बारी ही हम लेते हैं। ऐसे माँ से सुहाग लिया जाता है। उसके बाद में अपने साड़ी के पल्लू में या फिर आपकी चुनरी है उसके पल्लू में इस तरीके से माँ की आज्ञा लेकर के जो आपका सिंदूरदान है, सिंदौरा है ना, उसको आप अपने पास रख सकते हैं। तो ऐसे सुहाग की विधि होती है। जो जितने भी माता के पूजन होते हैं ना, सब में आप इसी प्रकार से सुहाग ले सकते हैं, चाहे वो हरियाली तीज हो, चाहे वो महाशिवरात्रि का पूजन हो या माता का कोई भी पूजन हो, तो सेम यही विधि रहती है सुहाग लेने की। तो शाम के समय पूजन होगा, माँ को सुहाग अर्पित किया जाएगा। अगले दिन सुबह, यानी कि ये जो सिंदौरा है, श्रृंगार की सामग्री है, ये पूरी रात्रि भर माता के पास रहती है। अगले दिन ये सुहाग लिया जाता है। कहीं कहीं पर चीर बांधने की भी प्रथा है, तो आपके यहाँ पर यदि चीर बांधा जाता है तो वो भी आप यहाँ पर बांध सकते हैं। अपने पल्लू में कोरे वस्त्र का एक टुकड़ा या चुनरी आदि बांधी जाती है। तो ये थी हरितालिका तीज के दिन माता पार्वती से सुहाग लेने की विधि। हरितालिका तीज का पूजन कैसे किया जाता है, क्या क्या पूजन सामग्री इसमें लगती है और क्या इसके संपूर्ण नियम होते हैं, कैसे हरितालिका तीज का व्रत किया जाता है, इससे संबंधित ऑल इन ऑल टॉपिक्स पर वीडियोस अपलोड हो चुके हैं हमारे चैनल पर। आप वहां जा करके हमारे चैनल पर इन सारे वीडियोस को देख सकते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक वो सारे वीडियोस हैं। तो फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और अगर आज का ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी पसंद आया, थोड़ा सा भी यूज़फुल लगा तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, और अगर आज आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना इसी प्रकार के हिंदू रीति रिवाज, तीज त्यौहार से संबंधित वीडियोस देखने के लिए। और इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शेयर करना और कमेंट बॉक्स में पार्वती मैया की जय आप अवश्य लिखना। आप सभी को हरतालिका तीज की बहुत बधाइयाँ।